लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।
हेलो स्टूडेंट्स, अभी हमने आ, कुछ समय पूर्व संविधान से संबंधित कुछ बातें पढ़ी थी कि उसका क्रमिक विकास कैसे हुआ। तो आपको पता होगा फिर इसके बाद देश को आज़ादी मिली और सम, हमारे संविधान हमारे द्वारा खुद के द्वारा लिखा गया। तो इस यह संविधान कैसे लिखा गया और इसके लिए क्या पूर्व योजनाएं थी, इसके बारे में हम आज संविधान सभा के अंतर्गत कुछ बात करेंगे। तो संविधान सभा का अर्थ क्या होता है? संविधान सभा का अर्थ ये हुआ कि एक ऐसी सभा जिसमें इस प्रकार के प्रतिनिधि हों कि जो देश को, जो जब देश संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बन जाएगा तो इसके लिए एक संविधान का निर्माण करना होगा। और यह संविधान का निर्माण करने के लिए कुछ विशेष प्रकार के लोगों की आवश्यकता है, तो वह इस सभा में बुलाए गए। तो वह यह सभा जो थी प्रतिनिधि सभा, यह संविधान सभा के नाम से जानी गई। तो अब अगर हम देखें कि संविधान सभा की शुरुआत कैसे हुई, तो इसका अर्थ ये नहीं लगा लें आप कि जब देश को आज़ादी मिली उसके बाद फिर सोचा गया कि हमको संविधान का निर्माण करना है। और संविधान क्या होता है और क्यों होता है ये तो मेरे ख्याल से आप लोग पहले से जानते हैं, पर फिर भी बता दूं कि संविधान जिस प्रकार एक परिवार में उनके नियम कानून के आधार पर परिवार के सभी सदस्य उसका पालन करते हैं, फलस्वरूप परिवार में शांति और व्यवस्था बनी रहती है। वैसे ही एक देश को चलाने के लिए, शांतिपूर्ण चलाने के लिए, व्यवस्थापूर्ण चलाने के लिए संविधान का निर्माण होता है। तो यह संविधान उस देश की प्रभुता को प्रदर्शित करता है। प्रभुता का अर्थ हुआ कि वह आंतरिक और बाह्य रूप से स्वतंत्र है। आंतरिक रूप से जनता उसके नियमों का पालन कर रही है और बाह्य रूप से कोई अन्य देश उस पर दबाव नहीं डाल सकता। तो इस प्रकार यह संविधान का इस प्रकार से निर्माण होता है कि वह संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बने और जनता उनके नियमों का पालन करे। यह एक लोक लोकतंत्रात्मक देश की पहचान होती है। तो संविधान सभा का निर्माण होना था और इसकी शुरुआत 1906 से ही शुरू हो गई थी। उसके बाद जब गांधी जी राजनीति में प्रवेश किया गांधी जी ने, तो 1922 में तब इसने और भी उग्र रूप ले लिया और धीरे धीरे यह 1933, 1934 और उन्नीस सौ उनचालीस में हमारे देश के महापुरुषों, विद्वानों, राजनीतिज्ञों ने जो ब्रिटिश सरकार थी उसके जो कैबिनेट उस पर दबाव डालते चले गए कि जो देश का संविधान, हमारे देश का जो संविधान बनेगा तो वह आ, हमारे अनुकूल होगा, मतलब भारतीय जनता के द्वारा ही बनाया जाएगा, भारतीय जनता के अनुकूल ही होगा। और इस प्रकार ब्रिटिश अवरोध उत्पन्न किए गए, परंतु फिर भी 1940 में ब्रिटिश सरकार को यह मानना पड़ा कि अब हमको इस देश को त्यागना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा और यह जो संविधान है इसका निर्माण वो हमारे द्वारा नहीं होगा, अब भारतीय जनता ही इसका निर्माण करेगी, ऐसा ब्रिटिश सरकार को स्वीकार करना पड़ा। फिर 1946 में एटली, जो कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे, उन्होंने संसद से घोषणा की कि अब जो संविधान का निर्माण है वह भारतीय जनता के द्वारा ही होगा और यदि उनको आवश्यकता है तो संविधान के निर्माण में हम उनकी सहायता करेंगे, परंतु भारतीयों ने इसको सधन्यवाद वापस कर दिया। तो इस प्रकार यह संविधान सभा का निर्माण हुआ और इस संविधान सभा की जो संरचना है उसके बारे में हम पढ़ेंगे अब कि संविधान सभा में कुल सदस्य संख्या क्या। तो जो ब्रिटिश संसद जब थी कैबिनेट, तो उनके द्वारा इन्होंने प्रांतीय विधानसभाओं से लगभग दो सौ छियानवे सदस्य और देशी रियासतों से तिरानवे सदस्य इस प्रकार इसमें डाले गए। यानी कि उस समय जो जनसंख्या थी, इनकी सदस्यों की संख्या वह निश्चित नहीं थी। ऐसा माना गया कि 10 लाख जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि रखा जाए। तो इस प्रकार इसमें जितने भी इससे इसके विशेषज्ञ थे वह सब शामिल होते चले गए। और इसमें कोई ज़रूरी नहीं था कि केवल हिंदू या कांग्रेसी ही हों, इसमें हर धर्म के लोगों को स्थान दिया गया, यहाँ तक कि महिलाओं को भी स्थान दिया गया। परंतु बाद में पाकिस्तान का निर्माण होने के संभावना जब उत्पन्न हो गई तो जो मुस्लिम लीग है तो उन्होंने अपने आप को इससे हटा लिया था, मुस्लिम हट गए थे। तो इस प्रकार अंत में जब संविधान के मसौदे पर जब हस्ताक्षर हुए तो उस समय 306 सदस्य इसके थे। चुनाव की विधि के लिए इस प्रकार से किया गया कि जो प्रांतीय थे उसमें प्रांतीय विधानसभा के द्वारा सदस्यों को चुना गया, परंतु जो देशी रियासतें थी उसमें आधे सदस्य देशी राजाओं के द्वारा मनोनीत किए गए और आधे जनता के द्वारा किए गए। तो इस प्रकार यह जो सदस्यों थे, ये जो जितने भी सदस्य थे, ऐसा माना जाता है कि वयस्क मताधिकार के आधार पर इनका चुनाव नहीं किया गया। तो यह अवश्य सत्य है कि वयस्क मताधिकार के द्वारा इनका चुनाव नहीं किया गया, परंतु फिर भी इसमें जो भी सदस्य थे वह इस प्रकार के थे कि जो संविधान का निर्माण कर सकते थे। और अगर चुनाव के द्वारा भी यदि इनका चुनाव के द्वारा भी यदि इनको सेलेक्ट किया जाता तो भी जो संरचना थी वो लगभग ऐसी ही होती, अर्थात इसमें विद्वानों को स्थान दिया गया था। फिर संविधान सभा के प्रभावशाली जो सदस्य थे, तो संविधान के जो प्रभावशाली सदस्य, इसमें आप लोगों ने पता नहीं अब इन लोगों के नाम सुने होंगे कि नहीं। अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ तो शायद शायद आप गांधी जी, नेहरू जी और ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का नाम लेंगे, परंतु और अंबेडकर जी का नाम लेंगे। इसके अलावा भी बहुत सारे विद्वान इसमें शामिल थे, जैसे कृष्णामाचारी अय्यर, के एन मुंशी और अयंगर जी, वी अयंगर जी, ये इस प्रकार के जो लगभग या तो संविधान के बड़े ज्ञाता थे या बड़े वकील थे। और इसके बाद लौह पुरुष का नाम आप जानते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो लौह पुरुष और महान राजनीतिज्ञ थे। तो इस प्रकार इन लोगों का चुनाव इसमें किया गया। ये सभी प्रभावशाली सदस्य थे जिन्होंने अपनी महती भूमिका इसमें निभाई थी। अब देखते हैं संविधान सभा की प्रकृति। तो संविधान सभा की प्रकृति के अंतर्गत इसमें पहला पॉइंट है कि संविधान सभा की प्रभुसत्ता का प्रश्न। प्रभुसत्ता का अर्थ होता है कि स्वयं के द्वारा निर्मित, यानी स्वयं का प्रभाव होना। तो यहाँ पर यह एक प्रश्न उठा कि क्या इसमें संविधान सभा की प्रभुसत्ता है? तो यह प्रश्न इसलिए उठा क्योंकि इसका निर्माण कैबिनेट के द्वारा किया गया था, यानी ब्रिटिश सरकार के द्वारा किया गया था, तो फिर इसमें भारतीयों की प्रभुसत्ता कहाँ दिखाई देती है, ऐसा माना गया। क्योंकि कैबिनेट ने केवल कुछ ही विषयों पर मतलब बनाने के लिए कहा गया था, जिसमें था विधि और संचार और राष्ट्रीय मामले। तो और इसके अलावा इनको शक्तियाँ प्रदान नहीं थी, इसलिए यहाँ प्रश्न उठा कि क्या प्रभुसत्ता इन पर है, इनकी है। तो इस पर जो ऑस्टिन, जो अमेरिकी विद्वान थे, संवैधानिक विचारकों के ज्ञाता थे, उनका कहना था कि इसमें जो भी निर्णय लिए गए सहमति से लिए गए, अर्थात ऐसा नहीं कि केवल कांग्रेसियों ने अपने अनुकूल संविधान का निर्माण किया, इसमें हर जाति, धर्म, संप्रदाय, महिलाएं, कृषक, व्यापारी, व्यवसायी, वैज्ञानिक जो भी थे, जो इसमें विशेष भूमिका अदा कर सकते थे, उन सब की सहमति से यह निर्णय लिए गए। और इसी प्रकार सहमति से जो निर्णय लिए गए वह निर्णयों को लेने में जल्दबाजी नहीं की गई, लंबे लंबे वाद विवाद किए गए। इसके अलावा आलोचना यदि की गई तो धैर्यतापूर्वक उसको सुना गया और अपनी गलतियों को स्वीकार किया गया। इसके अलावा यदि इनको लगा कि जो इस सभा का सदस्य नहीं है परंतु वह कुछ विशेष जानकारी दे सकता है, तो ऐसा देश के अन्य लोगों को भी आमंत्रित किया जो इस संविधान में अपनी महती भूमिका निभा सकते हैं। कुल मिलाकर ऐसा कहा जा सकता है कि संविधान बनाने के लिए पूरा पूरी पुरजोर कोशिश लगा दी गई, कोई भी पहलू को छोड़ा नहीं गया, किसी भी व्यक्ति का त्याग नहीं किया गया। जहाँ जिसकी आवश्यकता पड़ी हर व्यक्ति ने वहाँ अपना मन चाहा सहयोग दिया ताकि एक ऐसा संविधान बने ताकि वह देश उसके अनुकूल हो। यानी कि संविधान बनाने के लिए विदेशी लिखित संविधानों की प्रतियां बुलाई गई और वह प्रतिनिधियों को बांटी गई। फिर उसके लिए लंबे लंबे वाद विवाद हुए, कौन सा ऐसा विचार है जो भारतीय संविधान के अनुकूल होगा, उसको रखा गया। इस प्रकार एक बहुत लंबे संघर्ष और थकान भरे काम के बाद जो संविधान हमारे सामने आया था वह समझ लीजिए कितना लंबा और कड़ा संघर्ष रहा। इसके बाद कांग्रेस की प्रधानता, ऐसा कहा गया कि कांग्रेस की प्रधानता थी, तो हाँ यह सत्य है कि इसमें 69% जो व्यक्तित्व था वह कांग्रेसी था, परंतु फिर भी अन्य जिसमें पंजाब, दक्षिण इसके भी प्रतिनिधि इसमें आमंत्रित थे, मतलब इनको लिया गया था। ये ठीक है कि उनका रोल छोटा था परंतु महत्वपूर्ण था। फिर कहा गया छोटे किसानों, श्रमिकों और दस्तकारों का अभाव। छोटे किसानों, श्रमिकों और दस्तकारों का इस सभा में अभाव अवश्य था, परंतु जो संविधान का निर्माण हुआ वह इनके अनुकूल था, अर्थात इन लोगों की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए ही संविधान का निर्माण किया गया था। अब आते हैं, हम देखते हैं कि संविधान सभा के मार्ग की कठिनाइयाँ क्या थी। तो इसमें पहला है कि अत्यंत उदार संविधान की आकांक्षा। क्योंकि देश अभी अभी आज़ाद हुआ था और जितने भी महापुरुष थे, महापुरुष का मतलब स्वतंत्रता सेनानी थे, उनमें से तो कुछ ऐसे थे जो अभी अभी जेल से छूट कर आए थे और उनको संविधान सभा में कार्य हेतु लगा दिया गया था। तो उनके हृदय में अभी भी वह कठिन समय की जो तस्वीर थी वो अभी भी उनकी आंखों के आगे थी। तो उनका ऐसा मानना था कि संविधान इस प्रकार से बने ताकि हमको बहुत ज़्यादा अनुकूलता प्राप्त हो, यानी कि वह बहुत अधिक कठोर न बने। नहीं तो अभी हमने बहुत कठोरता देख चुके हैं और अब हम नहीं चाहते कि इस प्रकार की कठोरता हम आगे भी देखें। तो इस प्रकार उन्होंने एक अनुकूल नर्म मुलायम सा कुछ संविधान बनाना चाहा। तो दूसरी बात यह आती है कि स्वतंत्रता का सशक्त प्रहरी, अर्थात अगर इस प्रकार का सॉफ्ट नर्म लचीला संविधान यदि बनता है तो फिर दूसरी ओर एक प्रश्न यह भी उठता है कि हम हमेशा आज़ाद रहना चाहते हैं और इस स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए संविधान इस प्रकार का हो ताकि वह देश की रक्षा करने वाला हो, इसलिए इसमें कुछ कठोरता को लाना ज़रूरी है जो कि हमारे देश की स्वतंत्रता का प्रहरी बन जाए। फिर है मुस्लिम लीग का असहयोग। जैसे कि अभी मैंने बताया था कि पाकिस्तान का निर्माण होने वाला था, इसलिए मुस्लिम जितने भी थे जो इस सभा में शामिल किए गए थे, उन्होंने असहयोग प्रदर्शित किया, उन्होंने मन लगाकर कार्य नहीं किया क्योंकि उनको लग रहा था कि अब हम पाकिस्तान जाने वाले हैं। इस प्रकार पाकिस्तान का निर्माण होने वाला है और यह भेदकारी भावना उनके मन में आने के कारण उन्होंने पूर्ण सहयोग नहीं दिया था। और अंत में देशी रियासतों की समस्या, जैसा कि आप जानते ही हैं कि कुछ प्रांत बने थे और देशी रियासतें भी थी, तो ब्रिटिश सरकार ने अंत में ऐसा कह दिया था कि स्वतंत्रता मिलने के बाद जो देशी रियासतें इसी रियासत के रूप में ही रहना चाहती हैं तो वो स्वतंत्र है, रियासत के रूप में ही रहें, अन्यथा देश में इधर शामिल होना चाहते हैं तो शामिल हो जाएं। परंतु यह बहुत ही खतरनाक उनका निर्णय था। बहुत बहुत अच्छी बात थी कि हमारे पास लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, तो उन्होंने अधिकांश रियासतों को एक लोकतंत्र का रूप दे दिया, अन्यथा पता नहीं भारत के और कितने भी भाग हो जाते। तो इस प्रकार देशी रियासतों को बहुत समझा बुझा कर, जोर जबरदस्ती करके, ये केन प्रकारेण स साम दाम दंड भेद की नीति अपनाकर देशी रियासतों को प्रजातंत्र के लिए मनाया गया और यह इस सबसे बड़ी कठिनाई भी थी और इस कठिनाई का सलूशन लौह पुरुष ने ढूंढा। तो इस प्रकार यह संविधान सभा का जो निर्माण हुआ, यह अब आप समझ गए होंगे कि कितना जटिल था। अब आगे हम जो संविधान निर्मित हो जाएगा और उसकी क्या विशेषता रहेंगी उसको पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।